शिशु स्वास्थ्य सेवाओं की गुणवत्ता बढ़ाने के लिए राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत आशा वर्करों को ट्रेनिंग दी जा रही है। ट्रेनिंग में आशा वर्करों को उनके क्षेत्र में जन्मे शिशुओं को सही समय पर सही पोषण देने बारे जानकारी दी जा रही है। एच कार्यक्रम पर आधारित इस पांच दिवसीय कार्यशाला में दघेड़ा ब्लॉक की 22 आशा वर्कर प्रशिक्षण ले रही हैं। प्रशिक्षण के माध्यम से आशा वर्करों को बच्चों के पोषण स्तर की निगरानी रखने, कुपोषित बच्चों का समय पर इलाज व रेफर करने, बच्चों के शारीरिक और मानसिक विकास का आकलन करने बारे विस्तार से बताया जा रहा है। कार्यशाला के ट्रेनर सतीश शुक्ला ने बताया कि दैनिक का मकसद छोटे बच्चों को कुपोषण और दूसरी बीमारियों से कैसे बचाया जाए, इस बारे में मॉड्यूलर ट्रेनिंग दी जा रही है। उन्होंने बताया कि यह ट्रेनिंग प्रदेश के मंडी और सिरमौर जिला में आशा वर्करों को दी जा रही है। ट्रेनिंग में राज्य और जिला स्तर के प्रशिक्षक ट्रेनिंग दे रहे हैं। उन्होंने बताया कि यह ट्रेनिंग की स्किल पर आधारित है, जिसमें आशा वर्करों को chart presentation, role play, video film और गानों के माध्यम से जानकारी दी जा रही है। 26 से 30 अक्टूबर तक चल रहे इस ट्रेनिंग कार्यक्रम के माध्यम से छोटे बच्चों की देखभाल के लिए आशा वर्करों को तीसरे माह, छठे महीने, नौवें महीने और पंद्रहवें माह विजिट करने के बारे में बताया जा रहा है, जिसमें आशा वर्कर बच्चे के स्वास्थ्य की पूरी डिटेल एकत्र करेगी। यह ट्रेनिंग मुख्य तौर पर चार बिंदुओं पर आधारित है, जिसमें बच्चे पोषण, आरंभिक बाल विकास, बच्चे का मानसिक विकास और हैंड वॉश के अलावा बारिश बनाने की भी जानकारी दी जा रही है। ट्रेनिंग कार्यक्रम में हिस्सा ले रही आशा वर्कर्स ने बताया कि इससे पहले उन्हें इस तरह की ट्रेनिंग नहीं दी गई थी। जानकारी के अभाव में उनके क्षेत्र में जो बच्चे कुपोषित या मंदबुद्धि हैं, उनका सही तरीके से आंकलन करने के बारे में भी उन्हें जानकारी प्राप्त हुई है, जो कि भविष्य में उनके लिए काफी कारगर साबित होगी। PLTV news bureau report, Nahan.